जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त Radheshyam Bhavsar. तो आज मैंने 50 कपड़े वॉश किए हैं, बट सभी के सभी 50 कपड़े अच्छे से क्लीन होते हैं ऐसा नहीं है। मशीन में हम तरह तरह के केमिकल यूज़ करते हैं, वॉश करते हैं, बट उसके बाद में भी लास्ट में थोड़ी बहुत फिनिशिंग हमें करनी पड़ती है जो हम मैनुअल करते हैं दोस्तों। तो इसी में आता है रस्ट स्टेन क्लीनिंग, और कई बार पॉकेट में कुछ कचरा रह जाता है तो उस वजह से भी कुछ स्टेन रह जाते हैं। तो इस पे मैंने हाइपो यूज़ किया है, जिससे वो गुटके वगैरह के जो रह जाते हैं ना पॉकेट में, तो वो ड्राई होने के बाद में वापस से वो स्टेन दिख आते हैं दोस्तों। तो मैंने उसके ऊपर हाइपो यूज़ किया है। और रस्ट स्टेन रेडलिन का जो रस्ट स्टेन रिमूवर है ना, वो मैंने अलग से एक शीशी में रख दिया है दोस्तों। तो उससे भी मैं काफ़ी रस्ट स्टेन क्लीन करता हूँ, क्योंकि वाइट कपड़े जो होते हैं ना, नॉर्मली लोग घर पे गर्म पानी में भिगोते हैं, डिटर्जेंट पाउडर सोडे में भिगोते हैं और वो स्टेन रह जाते हैं दोस्तों। तो इसी तरह से कम से कम 50 कपड़ों के आसपास कपड़े थे जो मेरे 15 केजी के वॉशिंग मशीन में अच्छे से वॉश हो जाते हैं। बट लास्ट में ये काम रहता है कि हमें रस्ट स्टेन क्लीन करने हैं। बहुत बार घर पे भिगोने से, सोकिंग करने से रस्ट स्टेन लग जाते हैं कपड़ों में, तो उनको इस तरह से मुझे आखिर में क्लीन करना पड़ता है दोस्तों। और ये मैनुअली होता है। और ये रेडलिन का रस्ट स्टेन रिमूवर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी ऑनलाइन बाय लिंक है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको परमानेंट मार्कर को भी मैंने क्लीन किया है दोस्तों, तो वो भी आगे किसी वीडियो में ऐड कर दूंगा। तो बस यही है दोस्तों, वाइट कपड़ों का काम है ना, ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन करने के लिए हमें स्टेन क्लीनिंग भी बाद में करनी पड़ती है दोस्तों।
इम्पोर्टेंट लॉन्ड्री के जो प्रोडक्ट होते हैं ना, जो मैं ऑनलाइन मंगवाता हूँ या मेरे नॉलेज में है कि ये सबके लिए यूज़फुल होंगे, तो उसकी ऑनलाइन बाय लिंक हमेशा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ, तो जाके आप बाय कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं और बाय कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम। धन्यवाद दोस्तों।